हेलो दोस्तों, हाय, कैसे हैं आप लोग? ashakihope में आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। देखिए, ये recipe मैं दिवाली के पहले बनाई थी, जो मैं ज़्यादा भागम भाग की वजह से मैं recipe डाल नहीं पाई। तो ये balushàhi की recipe है। तो देखिए, मैंने, मैं आज ये डालने जा रही हूँ, इसकी वीडियो आज डालने जा रही हूँ। तो देखिए, मैंने आधा केजी मैदा ले लिया है। इसमें हम डालेंगे देसी घी। तो ये 50 से 40 ग्राम के बीच होना चाहिए देसी घी। और इसमें हल्का सा दो तीन चुटकी हम नमक डालेंगे। तो नमक को अच्छे से, मतलब घी को अच्छे से मसल लेंगे मैदे में। घी को मसलेंगे तो मैदा भी, नमक भी मसल जाएगा। अब देखिए, बेकिंग पाउडर डालना है। इसमें आप आधा केजी में डेढ़ चम्मच बेकिंग पाउडर आप डालिए, क्योंकि थोड़ा एकदम देखिए मैं मसल ली हूँ, मसल के देखिए बंध रहा है, इसका मतलब है परफेक्ट घी पड़ा है, मोयम इसमें परफेक्ट पड़ा है। तो आप इसको गुनगुने पानी से इसको गूँथ लीजिए। तो दोस्तों, कुछ लोग पूछते हैं गुनगुने पानी से गूँथने से क्या फ़ायदा है। तो देखिए, इसमें यह होता है गुनगुने पानी से जो घी है या तेल है कुछ भी है तो वो और ज़्यादा पिघल जाता है। तो पिघलने से जो है पूरा मतलब जो मैश आप करते हैं हाथों से वो उतना नहीं हो पाता है। तो जिसकी वजह से अगर ये पिघल जाएगा तो पूरे मैदे में अच्छे से मैश हो जाएगा, कुछ अपने आप भी हो जाएगा। देखिए, इसको मैं एकदम सॉफ्ट गूँथ रही हूँ, सॉफ्ट हाथों से, और टुकड़ी टुकड़ी करके मैं इसको एक साथ कर ले रही हूँ। तो एक बड़ी सी लोई बना के एक किनारे रख दी हूँ। अब देखिए दोस्तों, मैं चल रही हूँ चाशनी बनाने। चाशनी के लिए मैं एक गिलास चीनी लूँगी और एक गिलास पानी लूँगी। पानी थोड़ा आधा कप कम भी हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। और इसको हम बराबर चलाते रहेंगे। अब हम गैस जला दिए हैं, अब इसको बराबर चलाते रहेंगे। इसमें थोड़ा चार पांच इलायची, मैंने तीन इलायची इसमें कूट के अच्छे से डाल दी हूँ डाल दी हूँ, क्योंकि जो है इलायची से जो है महक अच्छी आती है। और केसर भी डाल दी हूँ, देखिए आठ दस दाने। केसर डालने से जो है देखिए कलर कितना अच्छा बदल गया है। और इसकी चाशनी चेक करिए, इसकी चाशनी बस चिपचिपी होनी चाहिए, पूरा एक तार नहीं निकलना चाहिए, एक तार से थोड़ा सा कम होना चाहिए। तो देखिए मेरी चाशनी भी तैयार हो गई है, इसको भी हम रख देंगे। और देखिए अब चल रहे हैं आटे की तरफ। तो आटे को थोड़ा सा इस तरह से, मतलब इसको गूँथेंगे नहीं, सॉफ्ट सॉफ्ट नहीं करेंगे, इसमें इसके साथ रूखापन अपनाएंगे। तो देखिए इसको हम ऊपर से लोई अच्छी सी बना दे रहे हैं। तो ये इसकी लोई भी पूरी चिकनी नहीं बनती है, क्योंकि जो है आटा गूँथा ही नहीं है ठीक से, और इसमें मोयम और बेकिंग पाउडर पड़ा हुआ है। तो अब इसमें लोई बना के इसमें होल कर देंगे।
तो देखिए हम इसको होल कर रहे हैं। तो इस तरह से आप दीपावली में दो तीन तरह की मिठाई या किसी भी त्यौहार में दोस्तों, अब तो त्यौहार आने वाले हैं, चिल्ड्रन डे भी पड़ेगा, दीपावली तो बीत गई और वो छब्बीस जनवरी भी पड़ेगी, साल का पहला दिन भी पड़ेगा, तो कुछ ना कुछ तो क्रिसमस डे भी पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो आता रहेगा। तो आप इसे किसी भी समय आप बना सकते हैं। तो देखिए मैं सारी लोइयाँ बना ले रही हूँ, इसमें देखिए होल कर दे रही हूँ और होल दोनों तरफ से दोस्तों करिए, कुछ ज़्यादा बढ़ा के, क्योंकि ये चीज़ जो है मैदा है ना, मैदा में होल करिए फिर वो अपने आप से कुड़ जाता है, कोशिश करता है वो अपनी जगह पर आने की। तो आप ऐसा करिए कि होल करिए कि अपनी जगह पर आए भी तो उतनी ना आए, इसके अंदर होल बनी रहे। होल इसलिए करते हैं कि इधर मतलब होल के अंदर से भी ये सीरा पी ले और अपनी चारों तरफ से भी पी ले, तो ये मतलब सीरा इसको, तो इसीलिए ये जल्दी से सोख करता है। तो देखिए मैं बना ली हूँ, अब इसमें डाल रही हूँ। और देखिए, और फ्लेम को बिल्कुल डिम करना है, धीमा करना है, क्योंकि जो है धीम धीरे धीरे पकेगा ये, तभी ये अंदर तक पकेगा अच्छे से। और इसको मतलब मीडियम से मीडियम कर दीजिए फ्लेम को। तो देखिए मैं इसको पलट पलट के ऐसे पका रही हूँ, थोड़ा लाल हो जाएगा फिर इसको मैं उतारूँगी। तो इसी तरह दोस्तों आप भी बनाइए। और दोस्तों जब तक हमारा ये पक रहा है तब तक हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और कमेंट भी करें दोस्तों। देखिए ये मैंने पूरा पक पक गया है तो मैं निकाल ली हूँ। अब इसको छन्ने में ही पड़े रहने देंगे और दूसरी शिफ्ट हम डाल देंगे। दोस्तों देखिए दिवाली अभी भी बीती नहीं है, अभी भी पटाखे बज ही रहे हैं। अभी तीन दिन हो गया है दिवाली बीते। तो अब देखिए इसको मैं चाशनी में डाल दी। अब इसको फिर मैं पलटूँगी सभी को, ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से सोख कर ले चाशनी को। और इसको भी मैं देखती रह रही हूँ। जब ये पड़ता है तेल में या घी में किसी चीज़ में तो ये खिलता है। तो खिलने का मतलब है कि एक तो मोयम पड़ा है, दूसरा बेकिंग पाउडर पड़ा है, तो इसकी वजह से ये खिलता है। और बेकिंग पाउडर अगर नहीं डालेंगे तो सोख नहीं करेगा अच्छे से। तो बेकिंग पाउडर जिसमें डालना ज़रूरी होता है। और कुछ लोग जो है चाशनी में नींबू डाल देते हैं, आप चाहे डालें या ना डालें, क्योंकि उस तरह की चाशनी नहीं बन रही है कि जम जाएगी, जमने वाली चाशनी नहीं है। तो देखिए हम सभी को इस तरह से बना लेंगे।
देखिए दोस्तों, दिवाली के दिन हमारी वीडियो पड़ नहीं पाई। मुझे भी बड़ा वो हो रहा था कि देखिए त्यौहार बीत गया है और मैं वीडियो नहीं डाल पा रही हूँ, पर इतने काम हो जाते हैं कि कहाँ से दिवाली में नहीं तैयारी हो पाई। क्योंकि वीडियो बनाने में दोस्तों वीडियो बन जाती है, फिर उसको वीडियो डालने में बड़ी परेशानी है, बीच में बहुत बाधाएँ आती हैं। उसको एडिट करना, फिर उसको रखना, फिर मोबाइल में भी देखना पड़ता है जगह है या नहीं है, क्या मोबाइल में एडिट करें क्या ना करें, इस तरह से बड़ी परेशानियाँ होती हैं। और ऊपर से समय, कोई इधर से परेशान करेगा, कोई उधर से अब है तो अब फिर हमको भी देखना पड़ता है क्या बच्चों खाएंगे क्या नहीं बच्चे खाएंगे, क्या बनाना क्या नहीं। तो ये सब चीज़ों से बड़ी दिक्कतें हो जाती हैं, मार्केटिंग भी करनी पड़ती है। तो तो थोड़ी सी वीडियो मैं नहीं डाल पाई। तो देखिए अब उसी वीडियो को मैं अब लेकर आई हूँ। तो देखिए दूसरी शिफ्ट भी हमारी निकल गई, तीसरी भी डालने, इसी तरह करके मैं डालती चली जाऊँगी। और एक तरफ मैं बना भी रही हूँ, कुछ नहीं बने थे जिसको मैं अब बना रही हूँ, क्योंकि दोस्तों हर चीज़ में तो जल्दी करना पड़ता है ना। अब इसको बनाऊंगी तो फिर इसके बाद खाना भी बनाऊंगी, तो इस तरह से जल्दी करना पड़ता है। तो हमने कहा थोड़े सा है ये बाद में बना लूँगी साथ में ही, क्योंकि पहले से जब बना लीजिए तो भी एक दिक्कत आती है, परत जब जम जाती है तो खिलने उलने में परेशानी आती है। इसलिए देखिए अब मेरी करीब करीब सभी हो चुकी हैं। देखिए ये भी हो चुकी है। अब पा हमको लग रहा है गैस इसलिए कि मतलब चाशनी ठंडी हो गई थी तो थोड़ा सा चाशनी को गर्म करने के लिए हल्का सा गैस जला दिए हम। तो देखिए दोस्तों मेरा ये तैयार हो गया है और हम इसको थोड़ा गार्निश कर रहे हैं ड्राई फ्रूट से। तो अब इसको देखिए दोस्तों, आप लोग हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट भी करें। और एक पीस मैं खोल के दिखाती हूँ, देखिए कितना शौक किया है और अंदर से ये क्रिस्पी भी है, चाशनी भी शौक किया, क्रिस्पी है। अगली recipe तक के लिए दोस्तों टाटा, बाय बाय, नमस्कार, खुश रहिए दोस्तों और मेरी फुल वीडियो वॉच करें।